नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz। आज के वीडियो वीडियो में हम बात करेंगे दृष्टि के सामान्य ज्ञान के बारे में। 2021 का ये एडिशन है जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और दृष्टि के बारे में मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि ये जो इंस्टीट्यूट है ये आईएएस की तैयारी करवाता है। तो मेरा ये मानना है कि अगर आप GK को अच्छा करना चाहते हैं तो अच्छे लेवल के एग्जाम की तैयारी, मतलब अच्छे लेवल के एग्जाम के बुक से आप स्टडी कीजिए, ताकि आपके बाकी जो छोटे मोटे एग्जाम होते हैं, जैसे स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं, एसएससी होता है, रेलवे होता है, उन सब में आपको फायदा हो सकता है। और मैंने इस बुक को देखा, ये सभी बुक के लिए, ये सभी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। जैसे देखिएगा आईएएस के एग्जाम के लिए जो प्रीलिम्स का एग्जाम होगा, पीसी पीसीएस के एग्जाम के लिए जो स्टेट लेवल का जो पीसीएस का एग्जाम होता है, एनडीए के एग्जाम के लिए, सीडीएस के एग्जाम के लिए, सीएपीएफ के एग्जाम के लिए, एसएससी के एग्जाम के लिए, cpo के एग्जाम के लिए, रेलवे के एग्जाम के लिए, बैंकिंग के एग्जाम के लिए उतना उपयोगी नहीं होगा, बट इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन आप यूज कर सकते हैं। और जो एक दिवसीय एग्जाम होते हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा बुक है। लूसेंट से मुझे बहुत अच्छा लगा, इसमें गलती आपको काफी कम देखने को मिलेगा। किरण का भी बुक है, वहां पे भी गलती देखने को मिलता है मुझे, लूसेंट में भी गलती देखने को मिलता है, बट इस बुक में आपको गलती बहुत कम से कम से कम गलती देखने को मिलेगा। कौन कौन से टॉपिक को कवर किया गया देखिएगा, भारतीय इतिहास को कवर किया गया, कला संस्कृति को कवर किया गया, और यहाँ देखिएगा भारत एवं विश्व भूगोल कवर किया गया, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी को कवर किया गया, भारतीय राज्य व्यवस्था को कवर किया गया, भौतिकी विज्ञान को कवर किया गया, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, खेलकूद, हर एक टॉपिक को यहाँ कवर किया गया। चलिए हम इसके इंडेक्स को देखते हैं। तो इस बुक का जो मैं पहले आप लोग को एमआरपी बता देता हूँ, दो सौ तीस रुपया इसका दाम है। यहाँ देख सकते हैं दो सौ तीस रुपया इसका दाम है और ये 2021 जनवरी में प्रिंटेड हुआ है। और डिस्काउंट लेके ये बुक मुझे एक सौ सत्तर, एक सौ साठ रुपए में मिला। ये बुक वन सिक्सटी रुपीज में ये बुक मुझे मिला डिस्काउंट लेके। अगर हम बात करें आगे, अगर हम बात करें यहाँ पे देखिएगा, यहाँ टॉपिक के बारे में बात करें तो हिस्ट्री दिया है। हिस्ट्री में देखिएगा मध्यकालीन भारत है, आधुनिक भारत है। आ, शायद यहाँ फोकस का प्रॉब्लम हो रहा है, मैं देख लेता हूँ, कैमरा का फोकस नहीं हो रहा है, ठीक है, आ, ये सही हो जाएगा, आप लोगों को शायद धुंधला दिख रहा होगा। हम्म, अब सही हो गया। देखिएगा यहाँ पे प्राचीन भारत हो गया, मध्यकालीन भारत हो गया, आधुनिक भारत हो जाएगा। उसके बाद यहाँ देखिएगा कला एवं संस्कृति है। उसके बाद अगर हम बात करें भूगोल है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ अगर हम बात करें तो भारतीय अर्थव्यवस्था है, सामाजिक विज्ञान भी दिया हुआ है आपको, ठीक है, सामाजिक विज्ञान भी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब दिया है, विज्ञान एवं टेक्नोलॉजी दिया है, कंप्यूटर दिया हुआ है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन के बारे में दिया हुआ है। सारे टॉपिक को कवर किया गया, मतलब लूसेंट में जितना कवर किया गया उतना इसमें भी कवर किया गया। अगर हम बात करें इंडियन हिस्ट्री के बारे में यहाँ पे तो देख सकते हैं आप इंडियन हिस्ट्री यहाँ दिया हुआ है और प्राचीन भारतीय इतिहास का स्रोत के बारे में दिया गया है, साहित्य स्रोत यहाँ दिया है, ब्राह्मण साहित्य, मतलब एक एक चीज यहाँ दिया हुआ है। और यहाँ पे जो बॉक्स में बना के दिया हुआ है दोस्तों, ये बहुत अच्छा मुझे लगा। यहाँ पे जो देख सकते हैं आप बॉक्स में यहाँ दिया है यूनेस्को द्वारा ऋग्वेद को जो भी दिया है ये नोट, ये एग्जाम में पूछा ही जा रहा है। तो इसके जो नोट है जो भी बॉक्स में बनाया गया है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा चीज इसमें इंपॉर्टेंट है, क्या चीज आपको पढ़ के ही जाना चाहिए। केवल नोट्स ही आप देख लेंगे तो काफी कुछ आप लोग को एग्जाम के लिए जो छोटे मोटे मोटे एग्जाम होते हैं उनमें काफी ज्यादा उपयोगी साबित हो सकता है। देख सकते हैं यहाँ पे हर एक चीज को बेहतर तरीके से यहाँ कवर किया गया है, ठीक है। हर एक चीज को थ्योरी के लिए दोस्तों ये बहुत अच्छा बुक है, बट ऑब्जेक्टिव के लिए उतना अच्छा बुक मैं नहीं मानूंगा इसे, ठीक है। तो आप किसी भी लेवल के एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इस बुक को जरूर फॉलो कीजिए, इससे आप लोग को बहुत अच्छा नॉलेज आप लोग का होगा। जैसे मुगल काल के बारे में देखिए, सबसे पहले बाबर का काल आया 1526 से लेकर 30 तक है, तो कैसे काल आया उसका सारा कुछ यहाँ लिखा हुआ है, कैसे कैसे बाबर भारत में घुसता है। उसके बाद हुमायूं के बारे में बताया गया है, शेरशाह सूरी के बारे में बताया गया है, उसके बाद शेरशाह का प्रशासन बताया गया है, फिर अकबर के बारे में यहाँ बताया गया है। उसके बाद अगर देखेंगे तो जहांगीर के बारे में यहाँ बताया गया है। आ, तो पॉइंट इसके दोस्तों बहुत अच्छे हैं। लूसेंट से मुझे एकदम बहुत अच्छा लगा, लूसेंट इसके सामने मुझे लगता है कि उतना अच्छा नहीं है, ये बुक बहुत ज्यादा अच्छा है। तो अगर आप लूसेंट को प्रेफरेंस देते हैं तो लूसेंट से भी अच्छा बुक है ये, ठीक है। देख सकते हैं एक एक चीज इसमें बहुत अच्छे तरीके से लिखा हुआ है, बहुत ही शानदार बुक है ये दोस्तों। यहाँ अगर हम यहाँ देखें, ये शायद ज्योग्राफी है, तो ज्योग्राफी में भी अच्छे से यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, काफी कुछ यहाँ दिया हुआ है। अगर हम बात करें आगे, सामान्य विज्ञान देख सकते हैं, यहाँ भी अच्छे से बताया गया है इन्होंने। तो ये बुक दोस्तों बहुत अच्छा है, इसमें मैंने संविधान ये सब देखा था, आर्टिकल ये सब, तो आर्टिकल में बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात लिखा हुआ है जो आपको लूसेंट में बहुत खोजेंगे तब जाके आपको मिलेगा। सारा चीज यहाँ अरेंज करके दिया हुआ है, ठीक है, एक एक चीज बताया गया है संविधान के बारे में, राष्ट्रपति के बारे में। तो अरेंजमेंट है दोस्तों, जो इसमें डेटा का अरेंजमेंट है वो बहुत अच्छे तरीके से दृष्टि के पब्लिकेशन के बुक में किया गया, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं एक एक चीज है आपको क्लियर होगा। बहुत अच्छा बुक है दोस्तों, इसे आपको मैं बोलूंगा कि आपको लेना चाहिए। आज ही मैंने इस बुक को परचेज किया है और दोस्तों ये बुक मुझे बहुत अच्छा लगा। जैसे यहाँ देखिएगा, संविधान सभा के गठन का विचार सर्वप्रथम वामपंथी नेता एस एन रॉय द्वारा 1934 में किया गया था। ये आजकल रेलवे के एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो देखिए यहाँ नोट में दिया गया है क्योंकि ये क्वेश्चन बन सकता है पहले लाइन से, कहाँ से विचार आया संविधान सभा बनने का। फिर यहाँ देखिएगा, यहाँ देखिएगा बाईस डेट दिया, इंपॉर्टेंट डेट यहाँ दिया हुआ है, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया, ठीक है। एक एक चीज यहाँ डिटेल में दिया है, संविधान सभा के, के ड्राफ्टिंग कमेटी के कितने मेंबर थे तो वो भी यहाँ दिया है, ठीक है। राज्य क्षेत्र के नामों का परिवर्तन, कब किस राज्य का परिवर्तन हुआ, तो वो सब भी एक एक चीज यहाँ दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से दिया है। तो ये बुक आप लोग के पास होना चाहिए, ठीक है, आप देख सकते हैं।
ये बुक बहुत अच्छा होना होना चाहिए क्योंकि इसमें नोट जो है, टेबल है, वो बहुत ज़्यादा उपयोगी है। एक एक चीज़ आपको मिल जाएगा। और दृष्टि के और भी बुक आते हैं, आप देख सकते हैं ये सब बुक आते हैं दृष्टि के। दो सौ तीस रुपये एम आर पी है। और टोटल नंबर ऑफ बुक के पेज के बारे में बात करें तो पेज का क्वालिटी भी ठीक है, इसमें उतना ख़राब नहीं है, ठीक ठाक है। 380 पेज में इस बुक को कवर किया गया है, 380 पेज में इस बुक को कवर किया गया है। अप टू डेटेड बुक है ये, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर इस बुक के बारे में और भी कुछ जानना होगा या किसी और बुक के बारे में भी आपको जानना होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.